ओम शांति, आप सबको स्वागत है। आप सबका दशहरा बहुत ही शुभ और कुशल रहा हो, ये मेरी दुआ थी आपके लिए। पूरे दिन भर मेडिटेशन करते हुए साढ़े छः से साढ़े सात आज के दिन सारे विश्व के लिए शांति, सारे विश्व के लिए पवित्रता की दुआएं करी हैं, आप तक भी पहुंची हों होपफुली। एंड परमात्मा पिता ने हमें समझाया है कि दशहरा मतलब कि दस शीश वाले रावण को हराना। कहने का अर्थ क्या है कि हमारे अंदर भी वो बाहर का रावण नहीं, हमारे अंदर का रावण जो है, जो जागृत हो जाता है। किसी ने कुछ कहा क्रोध आ जाता है, किसी ने कुछ गलत कह दिया उसके पीछे पड़ जाते हैं उसको ठीक करने में, अहंकार के कारण, ईर्ष्या घृणा के कारण, नफरत के कारण, जो भी चीज़ हो, ये सारे हमारे अंदर हैं। तो मेन जो है वो है काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार। ये जो पांच सर हैं ये एक पुरुष के अंदर भी हैं और ये एक स्त्री के अंदर भी है, मतलब कि रावण। तो अगर आपके अंदर हैं ये, अगर आप मानते हो कि हाँ मेरे अंदर हैं ये सारी चीज़ें, तो इन चीज़ों को हराना ही सच्चा सच्चा दशहरा मनाना है। तो नए कपड़े लगाते हैं, मतलब कि नवीनता आए हमारे अंदर। दिया जलाते हैं, मतलब कि हमारे अंदर का दिया जले और अंधकार, काम, क्रोध, लोभ, अहंकार दूर भागे। तो ये तो हुआ दशहरे की बात, लेकिन कल का वरदान भी रह चुका है हमारा, क्योंकि आज ये पर्व था तो बिजी हो गए। तो देखें परमात्मा पिता कहते क्या है कल के वरदान में, या उन्होंने कहा क्या था कल के वरदान में। परमात्मा कहते हैं कि सर्वशक्तिवान के साथ की स्मृति द्वारा, सर्वशक्तिवान कौन हुए? परमपिता परमात्मा की स्मृति द्वारा सदा सफलता का अनुभव करने वाले, सदा की बात हो रही है, थोड़ा आज किया कल किया वो नहीं, का अनुभव करने वाले कम्बाइंड रूपधारी बाबा। ये सफलता सिर्फ बाहर की दुनियावी सफलता नहीं है, ये अंदर की पहली सफलता है। जब तक हम अपने अंदर के ही वायरसेस को नहीं मारेंगे तब तक ये सॉफ्टवेयर काम नहीं करेगा ठीक से, सॉफ्टवेयर काम नहीं करेगा तो ये हार्डवेयर ठीक नहीं होगा और साथ में बाहर की चीज़ें भी ठीक नहीं होंगी। तो परमात्मा कहते हैं कि सर्वशक्तिमान बाप को अपना साथी बना लो। क्या बना लो? साथी बना लो, कम्बाइंड बना लो, तो शक्तियां सदा साथ होंगी। अब शक्तियां कौन सी हैं? परखने की शक्ति है कि कोई व्यक्ति मुझे लोभ के कारण तो नहीं मुझे फंसा रहा है, कोई व्यक्ति मुझे गलत रास्ते पर तो नहीं लेके जा रहा है, कोई सिचुएशन मुझे गलत सोच में नहीं लगा रही है, किसी के कारण मुझे कहीं लोभ तो नहीं आ रहा है, कहीं अहंकार तो नहीं आ रहा है, किसी से ईर्ष्या तो नहीं हो रही है। ये शक्तियां आती कि हम परख पाते हैं क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या सोचना है, क्या नहीं सोचना है। फिर परमात्मा कहते हैं और जहां सर्व शक्तियां हैं वहां सफलता ना हो यह असंभव है, क्योंकि आप पता कर पाओगे क्या राइट है क्या रॉन्ग है।
लेकिन यदि बाप से कंबाइंड रहने में कमी है, दैट मीन्स हमें कंप्लीट प्योरिटी के साथ में परमात्मा से हमारा कनेक्शन ठीक नहीं है, माया कम्बाइंड रूप को अलग कर देती है कि हाँ हमें समझ नहीं आता कि करें ना करें, ये व्यक्ति ठीक है नहीं है, ये सिचुएशन ठीक है नहीं है, इस सिचुएशन में करना क्या चाहिए है, तो सफलता भी कम हो जाती है। मेहनत करने के बाद सफलता होती है, हाँ मिलेगी सफलता, ठोकरे खा खा के सफलता मिलेगी आपको, या तो ठोकरे कम खा के उसी रास्ते पे पहुंचो, या फिर ठोकरे खाते खाते कभी इधर कभी उधर कभी इधर कभी उधर और फिर रास्ते पे पहुंचो। चॉइस हमारे ऊपर, परमात्मा कहते हैं। मास्टर सर्वशक्तिमान के आगे सफलता तो आगे पीछे घूमती है, क्योंकि उसको कोई भी इम्प्योरिटी, चाहे अपने अंदर की चाहे किसी और की, गलत रास्ते पे ला नहीं सकती है। ये तब आता है, अनुभव के साथ में भी आता है और स्पिरिचुअल ज्ञान के साथ भी आता है। ये स्पिरिचुअल ज्ञान मिलता है आपको ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में। और अगर आप मेडिटेशन सीखना चाहते हैं और इस ज्ञान को और समझना चाहते हैं अगर आप, तो आप फिफ्टींथ अक्टूबर इसी साल के एक सेशन जो कि जूम पे किया जाता है, उसमें मेडिटेशन और इन चीज़ों के बारे में और गहराई में बताया जाएगा, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा इस सेशन में भी आपको व्हाट्सएप नंबर दिखाई देगा और पिछले सेशंस में भी है। अगर इस सेशन में ना दिखाई दे, पिछले सेशंस में आप चेक कर लीजिएगा। वीडियोस में आपको व्हाट्सएप नंबर है, मुझे मैसेज करें और आपको मैं लिंक भेज दूंगा जिससे कि आप उस ग्रुप में ज्वाइन करेंगे जहाँ पे आपको जूम मीटिंग का इन्विटेशन मिलेगा। इसके साथ ओम शांति।